हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains पे। जी हाँ, जो आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 7 8 9। और बेटा जी, मैं हमेशा से उम्मीद यही करता आता हूं कि आप लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं खुद से। नहीं कर रहे हो तो गलती है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। बाकी मैं क्वेश्चंस तो सॉल्व कराता ही हूं, जहां पे तुम फंसोगे ये वीडियो डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प करेगी। लास्ट सेशन में हम 6 क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके थे अपने, तो आज की कहानी शुरू करते हैं विद द क्वेश्चन नंबर 7। पेन और पेपर लेके जल्दी से तैयार हो जाओ क्योंकि क्वेश्चन पहला अटेम्प्ट तो खुद को ही देना है। चलिए बेटा, तो शुरू करते हैं with the first question of today's session. Consider a particle moving in a simple harmonic motion according to the equation x equals to 2 cos 50 pi t plus tan inverse 0.75. ये हमें इक्वेशन दे रखी है डिस्प्लेसमेंट की, पार्टिकल जो मूव कर रहा है उसके लिए इक्वेशन दे दी है। X सेंटीमीटर में होगा, t सेकंड्स में होगा। The motion is started at t equals to 0. T equals to 0 पे मोशन स्टार्ट हुआ। पहला सवाल आपसे यही पूछता है, when does the particle come to the rest for the first time? पहली बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आएगा? सेकंड सवाल पूछता है, when does the acceleration have its maximum magnitude for the first time? Acceleration की मैक्सिमम मैग्नीट्यूड कब होगी first time? When does the particle come to the rest for the second time? दूसरी बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आएगा, ये आपको बताना है। एक बार ट्राई तो करो, देखो तो सही क्या आंसर आ सकता है इसका। बिल्कुल मैं तुम्हें मौका दूंगा, वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो, देखो क्या आंसर आ रहा है इसका। सोच लिया, लगा लिया दिमाग सभी ने? अच्छा चलो भाई, तो मेरी बारी, अब मैं सॉल्व करा देता हूं। <clears throat> तो साहब सीधी सी बात है, ज्यादा सोचने की बात नहीं है यहाँ पे, और सीधी सी बात यही कहती है कि हम इक्वेशन लिखते हैं तो x is equals to 2 cos of 50 pi t plus tan inverse 0.75। भाई कितना होता है tan inverse 0.75? निकाल के देख लेते हैं। सो tan inverse 0.75 ये कोई एंगल होगा अल्फा, सो tan अल्फा बनेगा 0.75 और यहां पे 0.75 को हटा दिया तो भाई 5 से काट दें इसको, 25 3 सा 75, 25 4 सा 100। ओ हो हो हो, ये तो वो वाला एंगल बन रहा है। हाँ, ये वही वाला एंगल है। तो बेटा इसकी वैल्यू 37 डिग्री आती है, वैसे तो मैं आपको बता देता हूं, बट ठीक है, प्रमाण देना भी जरूरी है। तो बेटा tan अल्फा कितना हो जाएगा? अल्फा हो जाएगा साहब 37 डिग्री, क्योंकि ये वाला एंगल होता है 53 डिग्री का और ये वाला एंगल होता है 37 डिग्री का। सो tan अल्फा हो जाएगा बेटा, सॉरी अल्फा की वैल्यू होगी 37 डिग्री। सर पर यहां पे कहानी रेडियन में चल रही है तो आपको भी रेडियन में लिखना पड़ेगा। तो ये बना अपना 37 डिग्री। अब 37 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करें तो 37 degree multiply by pi upon 180, 37 multiply by pi upon 180। बेटा तो रेडियन में कन्वर्ट किया तो 37 अपॉन पाई बाय 80 आ रहा है। तो इक्वेशन को मॉडिफाई किया तो 2 cos 50 pi t plus 37 pi upon 180।
So this is the equation of the particle जो कि मूव कर रहा है। तो हमने सबसे पहले क्या किया बेटा, ये जो tan इनवर्स 075 था ना, 0.75 था, इसको हमने कन्वर्ट कर लिया। डिग्री में देखा तो 37 डिग्री आ रही है, लेकिन मैंने बोला साहब मुझे तो रेडियन में चाहिए। तो बेटा डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट किया, तो तरीका तो पता है ना बेटा डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करने का। तो देखो जरा 37 पाई अपॉन 180 बन रहा है डिग्री से रेडियन में कन्वर्जन के बाद। So now we have the value of x, can we just find the value of v, क्योंकि मुझे फाइंड करना है when does the particle comes to the rest for the first time. पहली बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आया, पहली बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आया वो टाइम बताना है। तो रेस्ट पे आने के लिए वेलोसिटी को जीरो करना पड़ता है, है ना। अरे बोलो, क्या रेस्ट पे आने के लिए वेलोसिटी को जीरो करना पड़ता है? बिल्कुल करना पड़ता है। तो let's solve this on the next page. Since we have the value of x as, since x equals to 2 cos of x equals to 2 cos of 50 pi t, 50 pi t plus 37 pi by 180, 37 pi upon 180। तो यहां पे v equals to dx by dt होता है साहब, v equals to dx by dt होता है। भाई इसका जब मैंने डिफरेंशिएशन किया तो ये 2 तो एज इट इज आ जाएगा, cos का डिफरेंशिएशन फिर से वही कहानी, माइनस का साइन ऑफ 50 पाई t प्लस का 37 पाई बाई 180। और साहब जब आप इसका एंगल का फर्दर डिफरेंशिएशन करो, क्योंकि अभी तो आपने cos ऑफ दिस पार्ट को डिफरेंशिएट किया है, अब इस पार्ट को भी डिफरेंशिएशन कीजिए। तो इस पार्ट को डिफरेंशिएशन करने से हमें आंसर मिलता है 50 पाई ओनली, क्योंकि देखो t का डिफरेंशिएशन 1 हो जाएगा, 50 पाई आ गया, 37 पाई अपॉन 180 कांस्टेंट होता है। तो बेटा जी v का जो वैल्यू आएगा माइनस का 100 पाई साइन ऑफ 50 पाई t प्लस का 37 पाई बाई 180। ठीक है साहब, ये वेलोसिटी आ गई मेरे पास, ये मेरे पास वेलोसिटी आ गई। अरे मेरा बोर्ड नाराज हो गया मुझसे। हाँ, ये वेलोसिटी आ गई। वेलोसिटी पहली बार कब जीरो होगी? तो वेलोसिटी को कर दिया जीरो। बेटा वेलोसिटी जीरो होते ही माइनस का 100 pi sine of 50 pi t plus का 37 पाई बाई 100 180। भाई सीधी सी बात है, ये माइनस में आ रही है कहानी, आगे लेके जाओगे तो पाई माइनस तो करना ही पड़ेगा इसमें। लेकिन मैं क्या बोलता हूं तुमसे, अच्छा एक बात बताओ, क्या इसको मैं साइन ऑफ पाई माइनस का थीटा नहीं लिख सकता हूं? या थीटा माइनस पाई कर लो। क्या मैं इसको sine of pi minus theta नहीं कर सकता हूं? पाई माइनस थीटा करूंगा तो पॉजिटिव होना चाहिए, नेगेटिव है तो यहां पे पाई प्लस थीटा कर लूं तो भी कहानी बन जाएगी। तो इससे बेटर है तुम दोनों तरीके, या तो देखो भाई ये वाला पार्ट जीरो है तो इसका मतलब sine of 50 पाई टी प्लस का 37 pi upon 180, it has to be zero. ये जीरो कब हो सकता है? जब यहां पे साइन जीरो हो जाए, जब यहां पे साइन ऑफ पाई हो जाए, जब यहां पे साइन ऑफ 2 पाई हो जाए। मैं जीरो और पाई के बीच में ही कहानी को लेता हूं, क्योंकि अगर मैं इसको जीरो कर दूं तो टाइम नेगेटिव हो जाएगा बेटा। जैसा अभी आपको याद हो लास्ट टाइम पे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, जिसमें बोला था कि साहिब अगर 50 पाई टी प्लस 37 पाई अपॉन 180, अगर मैं इसको जीरो कर दूं सो टी मुझे मिलेगा नेगेटिव। बेटा नेगेटिव टाइम नहीं होता है, तो हम क्या करें इसको साहब, इसको पाई माइनस थीटा कर लें तो मजा ही आ जाएगा, या थीटा माइनस पाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो पाई माइनस थीटा कर लें तो मजा ही आ जाता है। उसके केस में 50 पाई टी प्लस का 37 pi upon 180, it has to be equals to pi बेटा। सेकंड वाली पॉसिबिलिटी जिसमें पाई ले लें, तो यहां से सारे पाई से पाई खत्म हो जाएंगे एंड 50 टी प्लस का 37 divided by 180 should be equals to 1। तो solving this part 50 t will be equals to 1 minus का 37 डिवाइडेड बाय 180। भाई 180 माइनस 37 अपॉन 180 हो जाएगा, कितना बनेगा ये 180 में से, अरे समझ रहे हो ना तुम बात को, 180 में से 37 माइनस करे, 10 में से 7 गए 3, 7 में से 3 गए 4, 1 में से कुछ नहीं गया 1, so it will be over 143। बेटा कितना बनेगा ये 143 डिवाइडेड बाय 180, तो 143 डिवाइडेड बाय 180। अब अपनी कैलकुलेशन को छुपा दो, किसी को बताना मत कि तुम कैलकुलेशन करते हो ऐसे। हाँ जी, टी का वैल्यू बेटा ये बनेगा 143 डिवाइडेड बाय 180 मल्टीप्लाई बाय 50, तो 18 फाइव 90 होते हैं और ये पूरा 143 डिवाइडेड बाय 9000 हो जाएगा। कहानी सेकंड्स में चला देना। तो 143 डिवाइडेड बाय 9000, तो 143 डिवाइडेड बाय 9 किया तो कितना मिल रहा है साहब? 143 को जब मैंने 9 से डिवाइड किया तो 9 वन जा 9, 10 11 12 13 14, यहां पे 5 आ जाएगा, यहां पे 3 आ जाएगा उधर के। फिर 9 फाइव जा 45, 9 सिक्स जा, अरे 5 से जाएगा सर। वैसे एक बात बोलूं तुम्हें, पते की बात बताऊं तुम्हें, 9 फाइव जा 45 करने से बेटर है तुम सीधा सीधा 9 सिक्स जा कर लेना, मजा ही आ जाएगा एक ही बारी में। कैसे सोचो जरा, 9 फाइव जा 45, 9 सिक्स जा 54 होते हैं सर।
54 रखने से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कट गया ये, तो 54 रखने से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये कट जाएगा। तो मैं मक्कारी कर रहा हूं यहां पे, और अप्रोक्सीमेशन में it is your 16 divided by 1000 seconds. This can be further written as 1.6 into 10 raised to power minus 2 seconds बेटा। 1.6 multiply by 10 raised to power minus का 2 second, this is the right answer we have. तो 1.6 into 10 की पावर माइनस का 2 सेकंड, ये आंसर बनता है बेटा इसका। तो समझ रहे हो ना, तुम लोग कैलकुलेशन करोगे, सब बोलोगे सर ये कैसे हो सकता है, ये पॉसिबल ही नहीं है। आप 6 से कैसे काट सकते हो, 53 से बड़ा आ गया, दिमाग लगाओ थोड़ा सा। 9 5 45 करोगे, फिर कोई भी वैल्यू आएगी, फिर 9 8 करोगे, अरे 1.58 को क्या अप्रोक्सीमेटली 1.6 नहीं लिख सकता मैं? कमाल कर रहे हो, कमाल करते हो पांडे जी। 1.58 को क्या अप्रोक्सीमेटली 1.6 नहीं लिख सकते? तो फिर क्यों इतना दिमाग लगाना जब तुम्हें दिख रहा है 9 6 54 होते हैं, ऊपर 53 है नीचे 54 है। मैं माना गलती है, ये गलत बात है, लेकिन तुम्हारा दिमाग ये कहता है कि साहब ऐसा करने से मेरा क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएगा, तो फिर क्यों ना करूं बेटा। ये ये चीजें लगानी है, ये चीजें अप्लाई करनी है कैलकुलेशन में। अब वो छोटे बच्चे नहीं रहे हम लोग कि पूरा सॉल्व करेंगे, बड़े हो गए, इंटेलिजेंट हो गए, jee का एग्जाम देना हम लोगों को जाके, एडवांस लेवल पे डील करना हम लोगों को जाके, तो भाई वहां पे स्मार्ट वर्क करना पड़ता है कभी कभार। So this is all about this question. 1.6 10 की पावर माइनस का 2 सेकेंड, ये है वो समय जब पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई, ये है वो समय जब पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई है। तो पहला पार्ट तो हमारा हो गया सॉल्व। सेकंड पार्ट बोलता है when does the acceleration have its maximum magnitude, किस टाइम पे एक्सेलरेशन का मैक्सिमम मैग्नीट्यूड होगा? जब वेलोसिटी रेस्ट पे हो, जीरो होती है तो क्या हम एक्सट्रीम पोजीशन पे होते हैं? समझ गया मैं, समझ गया मैं क्या करना है। भाई साहब एक बात बताओ, एक्सेलरेशन की मैक्सिमम मैग्नीट्यूड चाहिए हम लोगों को, तो एक्सेलरेशन का मैक्सिमम मैग्नीट्यूड कहां मिलता है, मीन पोजीशन पे या फिर एक्सट्रीम पोजीशन पे? साहब अगर कोई भी पार्टिकल एसएचएम करता है तो उसके पास मीन पोजीशन और एक्सट्रीम पोजीशन दोनों होती है। जब भी कोई पार्टिकल एसएचएम करता है तो उसके पास मीन पोजीशन और एक्सट्रीम पोजीशंस दोनों होती है। X equals to zero पे we have the mean position और x equals to plus a और माइनस ए पे we have the extreme positions. तो x equals to zero पे मीन पोजीशन होता है, x equals to plus a minus a पे हमारे पास एक्सट्रीम पोजीशन होता है। कोई भी पार्टिकल जब यहां पे है मीन पोजीशन पे तो उसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होती है, लेकिन उसका एक्सेलरेशन उस केस में जीरो होता है। और जब वो होता है एक्सट्रीम पोजीशन पे तो उसकी वेलोसिटी जीरो होती है, बट उसका एक्सेलरेशन उस टाइम पे मैक्सिमम होता है। तो बात समझने वाली यह है कि जहां पे वेलोसिटी जीरो वहां पे एक्सेलरेशन मैक्सिमम होगा बेटा।
तो जहाँ पे वेलोसिटी पहली बार जीरो हुई वहीं पे एक्सेलरेशन भी पहली बार मैक्सिमम हो जाएगा। तो when does the acceleration have its maximum magnitude for the first time? At that time when the velocity becomes zero for the first time. वही समय जब वेलोसिटी पहली बार जीरो हुई उसी समय एक्सेलरेशन भी पहली बार क्या हुआ? मैक्सिमम हुआ। एसएचएम यही तो कहता है तुमसे, कुछ और कहता है एसएचएम? चलो भाई, तो साहब पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई थी 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस टू सेकेंड्स पे, तो acceleration will be maximum for the first time. Acceleration will be maximum for the first time, for the first time at the same time, at the same time when velocity becomes zero, when velocity becomes zero. साहब जब वेलोसिटी जीरो होती है उस टाइम पे एक्सेलरेशन पहली बार मैक्सिमम होता है। जिस टाइम पे वेलोसिटी पहली बार जीरो होगी उसी टाइम पे एक्सेलरेशन भी पहली बार जीरो होगा। तो acceleration will be maximum when t is equals to 1.6 into 10 की पावर माइनस का 2 सेकेंड। तो acceleration will be maximum when t equals to 1.6 into 10 की पावर माइनस का 2 seconds. This is the answer for the second part. Again second part का आंसर भी आ गया जिसमें वो हमसे पूछ रहा था कि साहब when does the acceleration have its maximum magnitude at the same time when the velocity will be zero for the first time. तीसरा सवाल, when does the particle come to the rest for the second time? भाई दूसरी बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आएगा? बोलो जरा, दूसरी बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आएगा? दूसरी बार पार्टिकल रेस्ट पे कब आएगा? हम्म, कैसे करें इसको सॉल्व? अप टू पाई की कहानी लगा दूँगा वहाँ पे? सोचो जरा, सोचो जरा, इधर आओ, इधर आओ, सोचने वाली बात है साहब। वेलोसिटी जीरो हो रहा था तो दो पॉसिबिलिटी बन रही थी। जीरो वाले को हमने काट दिया था कि ये नहीं ले सकते। पहली बार रेस्ट पे पार्टिकल यहाँ आएगा, दूसरी बार रेस्ट पे क्या वो टू पाई पे आएगा? सोचो जरा। पहली बार पार्टिकल रेस्ट पे आया पाई पे, दूसरी बार पार्टिकल रेस्ट पे कहां आएगा? टू पाई पे। पहली बार फर्स्ट टाइम रेस्ट पे कब आया? पाई पे। बेटा दूसरी बार कब होगा? साइन ऑफ टू पाई, क्योंकि पार्टिकल को रेस्ट पे लाने के लिए वेलोसिटी जीरो करनी पड़ेगी। वेलोसिटी जीरो करने के लिए साइन का ये पूरा टर्म जीरो होगा और साइन जीरो ले नहीं सकता क्योंकि टाइम नेगेटिव आ रहा है। कहानी शुरू करी मैंने पाई से और बोला कि जब 50 पाई टी प्लस 37 पाई बाई 180 पाई के बराबर होगा तो पार्टिकल पहली बार रेस्ट पे आएगा। तो दूसरी बार रेस्ट पे कब आएगा? इससे अगली बार जब साइन का टर्म जीरो हो जाए। बेटा इसके बाद साइन दोबारा जीरो कब हो सकता है? इसके बाद दोबारा साइन जीरो हो सकता है सर टू पाई पे।
साइन दोबारा जीरो कब हो सकता है? टू पाई पे, फिर उसके बाद बोलो थ्री पाई पे, फिर उसके बाद फोर पाई पे, फाइव पाई पे, सिक्स पाई पे, ऐसे करते करते साइन जीरो होता रहता है। पहली बार साइन जीरो मिलेगा जीरो पे, लेकिन मैंने जीरो पुट करते देखा टाइम नेगेटिव आ रहा है, मैंने बोला नहीं लेंगे इसको हम लोग। दूसरी बार देखा साइन पाई पे भी मुझे पॉसिबिलिटी मिल रही है, फिर मैंने बोला भाई पहली बार ठीक है साइन पाई पे मिल रहा है, तो दूसरी बार हम जाएंगे टू पाई पे। तो आओ जरा करके देखते हैं, अगर ये वाला सीन सक्सेसफुल हो गया तो बहुत बढ़िया। इसके अलावा एक और तरीका और है, वो भी मैं आपको बता दूंगा, थोड़ा सा समय दो मुझे बस। सिंस साइन ऑफ 50 कितना था, pi t plus 37 pi upon 180 will be 0 only when it is sine of pi, sine of 2 pi and so on. बेटा पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई फर्स्ट टाइम, वेलोसिटी फिर से जीरो होगी सेकंड टाइम, फिर वेलोसिटी फिर से जीरो होगी इससे थर्ड टाइम पे। फर्स्ट टाइम पे वेलोसिटी जीरो हुई थी तो पाई लिया था। अब मैं 50 pi t plus 37 pi upon 180 को बेटा 2 पाई के बराबर कर दूं तो चलेगा क्या? ले जाओ उधर, तो 50 pi t equals to 2 pi minus का 37 पाई अपॉन 180। भाई सारे पाई से तो पाई खत्म कर दो पहले, तो 50 t should be equals to बेटा 360 माइनस का 37 डिवाइडेड बाय 180। सो टी का जो वैल्यू बनेगा बेटा 360 माइनस 37 कर लो एक बार साइड में। शर्म बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए कैलकुलेशन करने में, ये नहीं कि सर इतनी छोटी सी कैलकुलेशन भी करूंगा क्या, क्यों छोटी सी कैलकुलेशन भी गलत हो गई ना तो पूरा क्वेश्चन बिगाड़ देगी वो बेटा। 10 में से 7 गए 3 बचते हैं साहब, 5 में से 3 गए 2 बचते हैं साहब, और ये 3 एज इट इज आ जाएगा। So it will be 323 divided by 50 into 180. So it will be 323 divided by 9000. चलिए बेटा जी इसको भी सॉल्व कर लेते लगे हाथ हम लोग। So it will be 323 divided by 9000. तो 323 को 9 से डिवाइड करने पे हमें क्या मिलता है? ओ, nine two eighty nine seven nine four thirty six, nine two eighteen, three से ले लो चलो, नाइन थ्री जा twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, five आ जाएगा सर यहाँ पे, और यहाँ 3 आ जाएगा बेटा। नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फिर से वही काम कर रहा हूं मैं, मक्कारी कर रहा हूं, मुझे पता है नहीं है ना तुम्हें भरोसा। आंसर देख लेना, 3.6 इंटू टेन की पावर माइनस का 2 सेकंड बनेगा। अब तुम कैसे भी कर लो आंसर ये आएगा।
तुम्हें मेरे पे भरोसा नहीं है, मैंने देखो स्मार्ट वर्क किया, मुझे पता चला आंसर 36 होगा, तो मैंने सीधा 36 अपॉन 1000 कर दिया। मैंने 323 डिवाइड बाय 9 किया तो मैंने स्मार्ट वर्क करके 36 लिखा। So it will be 36 divide by 1000, 36 divide by 1000 को लिखा 3.6 10 की पावर माइनस टू। अगर तुम्हें मेरे ऊपर भरोसा नहीं है तो तुम एक काम करो, करो इसको सॉल्व। क्या करोगे सर? नाइन सिक्स तो नहीं होगा, नाइन फाइव फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो nine five forty five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty, fifty one, fifty two, fifty three. Sir ये आठ हो जाएगा, डॉट लगाना पड़ेगा, जीरो आएगा। अब बोलो क्या नाइन नाइन से एटी वन नहीं होते? सर नहीं होते, नाइन एट सेवेंटी टू, फिर एट आ जाएगा, फिर जीरो गया, नाइन एट। तो बेटा बोलो जरा 35.88 इसको राउंड ऑफ करोगे तो क्या 36 नहीं मिलेगा? अरे भैया 35.88 का जब आप राउंड ऑफ करोगे तो राउंड ऑफ करने पे क्या 36 नहीं मिलेगा? तो क्या जब मैं पहले सीधा सीधा 36 लिख रहा था तो क्या कोई आपत्ति थी? नहीं थी ना। तो बस स्मार्ट वर्क किया करो बेटा। सो your answer will be 3.6 10 की पावर माइनस का 2 सेकंड्स। पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई थी कहां पे? यहां पे सर, कहां गया वो? पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई थी यहां पे 1.6 10 की पावर माइनस टू सेकंड्स पे। दूसरी बार वेलोसिटी जीरो कहां हो रही है? 3.6 10 की पावर माइनस टू सेकंड्स पे। तरीका मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा एक तरीका और है इसको करने का। एक तरीका और क्या कहता है हमसे, वो ये कहता है कि एक काम करो, तुम टाइम पीरियड निकाल लो अगर तुम्हें पता हो तो। अगर तुम टाइम पीरियड निकाल सकते हो तो टाइम पीरियड निकाल लो। और बेटा हम जानते हैं कि वेलोसिटी एक बार जीरो हो गई तो उसके बाद टी सेकंड्स के बाद, यानी कि एक टाइम पीरियड बाद ही दोबारा जीरो होगी। अच्छा ऐसा भी कर सकते हैं क्या? चलो देखते हैं बेटा। ये तो हो गया अपना मेथड नंबर फर्स्ट। इसके अलावा एक और मेथड है सेम क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ये हो गया मेथड फर्स्ट। सिर्फ थर्ड वाले क्वेश्चन के लिए बता रहा हूं मैं, ये वाला है ना, ये वाला मेथड फर्स्ट हुआ सिर्फ इस पार्ट को सॉल्व करने के लिए। इसका सेकंड मेथड क्या कहता है कि आप एक काम करो, आप क्या करो, एक काम करो, मेथड नंबर सेकंड जो हमसे कह रहा है, आप एक काम करो, टाइम पीरियड निकाल लो भाई। टाइम पीरियड कैसे निकलेगा सर? यहां से देखो जरा, ओमेगा की वैल्यू 50 पाई दे रखी है क्वेश्चन में, देखो जरा ओमेगा की वैल्यू 50 पाई दे रखी है, तो टाइम पीरियड निकल जाएगा यहां से, बिल्कुल निकलेगा sir. From question, since from question omega equals to 50 pi, so बेटा जी 2 pi by t should be equals to 50 pi, तो ये पाई से तो पाई मर जाएगा, टी बन जाएगा 2 बाई 50।
बोलो सही है क्या ये बात बोलूं मैं? टू बाई फिफ्टी सही है। अब मैं इसको थोड़ा सा और कन्वर्ट कर लूं तो <clears throat> this can be written as two by fifty multiply by, by पूरी इक्वेशन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूं और हंड्रेड से ही डिवाइड कर दूं तो बन जाएगी बात फिफ्टी टू जा हंड्रेड, और बेटा जी ये बनेगा t upon equals to four by hundred seconds. क्या मैं इसको फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू लिख दूं? क्या मैं इसको फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू लिख दूं? तो ये टाइम पीरियड आया है बेटा। अब जरा आप देखो पार्टिकल जब एसएचएम करता है तो क्या होता है सर? ये होता है मीन पोजीशन, ये होता है एक्सट्रीम पोजीशन, ये भी होता है एक्सट्रीम पोजीशन। मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन तक जाने में जो समय लगता है वो टी बाई फोर होता है। एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पोजीशन तक आने में भी समय जो लगता है वो टी बाई फोर होता है। फिर मीन पोजीशन से इस वाले एक्सट्रीम पोजीशन तक जाने में जो समय लगता है that will be T by four, और एक्सट्रीम से फिर से मीन तक आने में जो समय लगता है it is again T by four. बेटा जी वेलोसिटी पहली बार जीरो कहां हुई? मान लो पार्टिकल मीन पोजीशन से इधर की तरफ चला तो पहली बार फर्स्ट टाइम वेलोसिटी यहां जीरो होगी, फर्स्ट टाइम वेलोसिटी यहां पे जीरो होगी। ये सेकंड मेथड बता रहा हूं मैं आपको। पार्टिकल मान लीजिए मीन पोजीशन से इधर की तरफ चला तो फर्स्ट टाइम वेलोसिटी यहां जीरो होगी, फिर यहां से वापस आया यहां पे तो वेलोसिटी मैक्सिमम होती है, और second time velocity, second time velocity यहां पे जीरो होगी। तो बेटा यहां से लेके यहां तक कितना समय लगा sir? T by four plus T by four, that will be T by two second. बोलो जरा कितना समय लगा सर? यहां से लेके यहां तक जाने में जो टाइम लगा ना, that will be your T by four plus T by four, यानी कि टी बाई टू सेकेंड्स। सहमत हो मेरी बातों से? पहली बार वेलोसिटी यहां जीरो हुई, पार्टिकल मीन पोजीशन से इधर चला, यहां से वापस जाने लगा यहां पे, पहली बार वेलोसिटी यहां जीरो हुई, दूसरी बार वेलोसिटी यहां जीरो हुई, यहां से लेके यहां तक जाने में समय लगा T by four plus T by four, T by four plus T by four, T by two seconds. पहली बार वेलोसिटी कहां जीरो हुई थी? टी वन पे, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस का 2 second. Sir this is the time when the velocity become zero for the first time. दूसरी बार वेलोसिटी जीरो होगी T one plus T by two पे। पहली बार वेलोसिटी जीरो हुई यहां पे जब समय था टी वन, दूसरी बार वेलोसिटी जीरो होगी यहां पे जब समय था टी टू। बेटा टी वन से लेके टी टू तक जाने में कितना समय लगा? T by two. T one से लेके टी टू तक जाने में समय लगा टी बाई टू। तो बेटा जी T two minus T one को क्या टी बाई टू लिख सकता हूं मैं? टी टू माइनस टी वन को मैं टी बाई टू लिख दूं क्या? बोलो सही बात है कि गलत बात है? टी वन से लेके टी टू तक जाने में समय लगा टी बाई टू, तो T two minus T one equals to T by two, so T two is equals to T one plus T by two.
भाई कैपिटल टी कितना है? चार इंटू टेन की पावर माइनस का टू। तो चलिए भाई टी टू का वैल्यू निकाल दीजिए, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस का टू प्लस साहब यहां पे फोर बाई टू हो जाएगा। अरे टाइम पीरियड कितना, चार बटा दो, टू इंटू टेन की पावर माइनस का टू। सीधा सीधी सी बात है, सॉल्व करने पे टी टू की वैल्यू जो मिलेगी 3.6 इंटू टेन की पावर माइनस का टू सेकेंड्स, 3.6 इंटू टेन की पावर माइनस का टू सेकेंड्स, सेम आंसर आएगा। तो आपकी इच्छा श्रद्धा है कि आप किस पैटर्न से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, किस मेथड से इसको सॉल्व कर रहे हो। इसके लिए मैं कोई जोर जबरदस्ती नहीं दूंगा। पहला तरीका ये हो गया कि पहली बार जीरो कब हो रहा था जब पाई था, दूसरी बार जीरो कब होगा जब टू पाई होगा। आंसर आ रहा था 3.6 टेन की पावर माइनस का टू सेकंड्स। सेकंड मेथड क्या कहता है बेटा कि आप एक साथ दिमाग लगा सकते हो कि पहली बार वेलोसिटी जीरो यहां पे हुई, दूसरी बार वेलोसिटी जीरो यहां पे हुई, यहां से लेके यहां तक जाने में जो टाइम लगेगा that will be T by two, so T two minus T one equals to T by two, और यहां से टी टू का वैल्यू अगेन सेम आएगा। ठीक है, इट्स ऑल ऑन यू बेटा कि आप इसको कैसे सॉल्व करते हो। इस पे कोई रोक टोक नहीं है, मैं कभी ये नहीं बोलूंगा कि आप इस मेथड से मत कीजिए इसको, ऐसे मत करो, वैसे मत करो, तुम्हारी मर्जी, तुम्हें जैसे सॉल्व करना है वैसे सॉल्व करो इसको। ठीक है, तो इसको छाप लीजिए राइट फ्रॉम हियर, ये सारी बातें लिखना अनिवार्य है, तीनों पार्ट हमने इसके कंप्लीट कर दिए हैं। ठीक है, नोट कर लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। किया नोट सभी ने? किया नोट सभी ने? पक्का? चलो भाई, बहुत ही बेहतरीन। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहां पे आइए, यहां से लिखना शुरू कीजिए इसको, ये सारी बातें लिखिए। लिखा, पहली बार जीरो किया हमने टाइम को, है ना, पहली बार जीरो किया वेलोसिटी को, फिर हम आगे आए, रुको एक मिनट, हाँ यहां पे आए, वो एक्सेलरेशन को पहली बार जीरो किया हमने, ठीक है, तो ये सेकंड पार्ट कंप्लीट हो गया अपना, और यहां से शुरू होता अपना थर्ड पार्ट, यहां पे सेकंड पार्ट था ये, यहां से थर्ड पार्ट शुरू हुआ, इसको भी छाप लो जल्दी से, किया नोट, यहां पे आइए, थर्ड पार्ट का method number second, third part का मेथड नंबर सेकंड है, वो आपकी इच्छा श्रद्धा, आप कोई से भी मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं बेटा, इस पे कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई रोक टोक नहीं रहेगी। ठीक है, सेम आंसर आएगा, देख लेना बस तुम लोग। किया नोट सभी ने? चलो भाई, बहुत ही बेहतरीन। तो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, आते हैं अगले सवाल पे, तो इसको मैं मिटा देता हूं यहां से, and let's move on to the next question. Question number seven के बाद क्वेश्चन एट क्या कहता है? Consider a simple harmonic motion having the time period of t. एक simple harmonic motion कंसीडर कीजिए जिसका टाइम पीरियड टी होगा। Calculate the time taken for the displacement to change value from half the amplitude to the amplitude. कितना समय लगेगा डिस्प्लेसमेंट को अपनी वैल्यू चेंज करने में from half the amplitude to the amplitude, यानी ए बाई टू से लेके ए तक जाने में उसको कितना समय लगेगा डिस्प्लेसमेंट को, ये बताइए। ट्राई करो, देखो क्या आंसर आता है, फिर मैं बताता हूं कैसे करना। किया ट्राई, क्या करे भाई इस क्वेश्चन में? तो साहब मुझे क्या लगता है कि अगर ऐसी बात है तो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, और टाइम पीरियड गिवन है, क्या क्या गिवन है आपको साहब? सबसे पहले तो हमें टाइम पीरियड गिवन है यहाँ पे which is of t. Calculate the time taken for the displacement to change the value from half the amplitude. बेटा इनिशियली अगर मैं इसके डिस्प्लेसमेंट की बात करूं it is half the amplitude, और अगर मैं फाइनली इसके डिस्प्लेसमेंट की बात करूं it is your again a. तो यहां से लेके यहां तक जाना है, तो डायग्राम में भी अगर गौर फरमा के देखूं तो दिस इज द पॉइंट, ये हमारा मीन पोजीशन हो जाएगा, ये हमारा एक्सट्रीम हो जाएगा, and again this is the extreme position. बेटा जी यहाँ पे तो वैसे x की वैल्यू जीरो होती है, बट मुझे यहां से नहीं यहां से शुरू करना है, x equals to a by two से, और कहां तक जाना है, x equals to a तक। यहां पे समय मैंने मान लिया t1, यहां पे समय मैंने मान लिया t2। क्या ये बोला है इनिशियली कहां पे आप a by two पे जाना, कहां पे a पे, तो यहां पे समय मान लिया t1, यहां पे समय मान लिया t2, और वो बोल रहे हैं टाइम टेकन, यानी कि बेटा इसमें कितना समय लगेगा, तो ये टाइम आपको कैलकुलेट करना है डेल्टा टी, आपको ये टाइम कैलकुलेट करना है डेल्टा टी। तो यार डेल्टा टी क्या T two minus T one हो जाएगा? डेल्टा टी की value T two minus T one हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी साहब। पर दिक्कत यह है कि टी वन टी टू होगा क्या? तो भाई हमने बोला कि मान लो इक्वेशन यहां पे x equals to a sine omega t लिख दूं, मान लो इक्वेशन जो हमने लिखी it is given by x equals to a sine omega t। अच्छा फेस वगैरह भी आएगा कुछ यहां पे? क्या यहां पे इसका कुछ फेस वगैरह भी आएगा बेटा? बोलो। ओमेगा टी ले लूं? अरे चलेगा ना, काफी है यार। इनिशियल फेस नहीं क्योंकि जीरो से स्टार्ट करना है, मैं मीन पोजीशन से मान लिया इसको। मीन पोजीशन से पार्टिकल चलना शुरू हुआ तो भाई जब वो यहां पे पहुंचेगा टी वन पे, at time T one, at time T one x equals to a by two, तो जब टाइम टी वन था तो x की जगह ए बाई टू, तो a by two will be equals to a sine of omega T one. भाई साहब ए से तो ए खत्म हो जाएगा और sine of omega T one की वैल्यू वन बाई टू। बेटा साइन ऑफ जो भी वैल्यू होगी वो वन बाई टू तब होती है जब यहां पे थर्टी डिग्री होता है, तो sine of pi by six जो होगा उसकी वैल्यू भी वन बाई टू होती है। Sine of pi by six की वैल्यू वन बाई टू होती है, तो यहां से ओमेगा टी वन का वैल्यू आ रहा है pi by six, omega T one का वैल्यू आ रहा है पाई बाई सिक्स। क्वेश्चन में आपको टाइम पीरियड दे रखा है और ओमेगा को लिखते हैं two pi by T, omega को लिखते हैं टू पाई बाई टी, तो मैंने लिख दिया two pi by T dot T one should be equals to pi by six. Pi से पाई खत्म हो जाएगा, टी वन का वैल्यू बनेगा capital T divided by six into two यानी कि ट्वेल्व। तो ये लो भाई हमारे पास टी वन का तो वैल्यू आ गया। अब ऐसे ही हम क्या करेंगे, टी टू निकालेंगे। टी टू कहां पे, जब एक्स की वैल्यू ए हो जाएगी। तो let's solve this on the next page. X equals to a sine omega t लिया हुआ था आपने, A sine omega t लिया था। So at time t two x जो हो जाएगा वो होगा a. So a is equals to a sine of omega t two. A से ए खत्म हो जाएगा and we are left with one equals to sine of omega t two. तो बेटा जी sine of omega t two बराबर है वन के, which is of sine of pi by two. भाई साइन पाई बाय टू ही होता है ना वन, तो ओमेगा टी टू का वैल्यू हो जाएगा पाई बाय टू। ओमेगा को लिखते हैं two pi by T dot of t two should be equals to pi by two. Pi से फिर से पाई मर जाएगा और टी टू का वैल्यू मिलेगा टी बाई फोर। कैलकुलेशन वाला पार्ट है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। टी टू का जो वैल्यू होगा it comes out be t by four seconds. चलिए भाई टी वन मिल चुका है, टी टू मिल चुका है, तो क्या मैं अब डेल्टा टी कैलकुलेट करने के लिए कैपेबल हूं? डेल्टा टी था साहब टी टू माइनस का T one, so delta T हो जाएगा, बेटा बोलो जरा कितना, टी टू की जगह t by four minus t by twelve. क्या यही वैल्यू निकाली थी आप लोगों ने टी वन की वैल्यू? अरे बोलो ना, क्या टी वन की जगह पे टी बाई बारह लिखेंगे और टी टू की जगह पे टी बाई फोर लिखेंगे? कैलकुलेशन करना है सिर्फ। तो साहब यहां पे जब हमने कैलकुलेशन किया so delta t comes out be LCM बारह, फोर थ्री जा ट्वेल्व माइनस का t, delta t equals to two t बटा बारह, so delta t should be equals to t by six. ये चाहिए था उसको आंसर। सेकेंड्स लगा सकते हो, तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है। उसको क्या चाहिए था बेटा? टी बाई सिक्स चाहिए था। अच्छा सेकेंड्स लगाना नहीं लगाना वो देख लेना तुम लोग। टाइम पीरियड की वैल्यू पुट कर देना डायरेक्टली तो सेकंड्स में आंसर आ जाएगा। बाकी तो तुम समझदार हो यहाँ पे, तुम्हें पता है कहानी समय की चल रही थी तो आंसर भी समय का ही आएगा। The time taken for the displacement, the time taken for the displacement to change its value from half the amplitude to the amplitude is of t by six. बेटा सेकंड्स लगाओगे तो भी ठीक है, नहीं लगाओगे तो कोई आपत्ति वाली बात नहीं है। टाइम पीरियड वैसे भी तुम्हें पता है सेकंड्स में ही होता है, यूनिट लगाने से कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया है, इसको छाप लेंगे जल्दी से। नोट करो, नोट करो, नोट करो, नोट करो, नोट करो। हो गया? नोट करो, नोट करो, नोट करो, नोट करो। ये भी हो गया। चलो भाई बहुत शानदार। तो यहां पे हमारा क्वेश्चन नंबर एट होता है समाप्त। And now let's move on to the question number nine. क्या कहता है क्वेश्चन नाइन हमसे? The pendulum of a clock is replaced by a spring mass system with the spring having the spring constant point one newton per meter. What mass should be attached to the spring? भाई साहब एक पेंडुलम क्लॉक है, है ना, the pendulum of a clock, किसी घड़ी की जो पेंडुलम होती है, किसी घड़ी का जो पेंडुलम है बेटा, उसको हमने रिप्लेस कर दिया by the spring mass system.
ठीक है साहब, स्प्रिंग का कांस्टेंट जहाँ पे दे रखा है 0.1 न्यूटन पर मीटर है। What should be the mass which I, which we attach with the spring mass system? बेटा कितना मास हमें अटैच करके रखना चाहिए, तो ये आपको बताना है। तो एक बार ट्राई करो, दिमाग लगाओ, देखो क्या आंसर आता है इसका, फिर मैं बताऊँगा कैसे करना है इसको सॉल्व। हाँ जी, लगाए हैं दिमाग, सोचे हैं कुछ, कैसे करोगे भाई? देखो पहली बात तो the pendulum of a clock, तो ये ज्ञान होना चाहिए that the time period of pendulum of a clock, the time period of pendulum of a clock should be of 2 seconds. भाई नहीं पता तो लिख लेना, ये ज्ञान की बात है, ये एके सर का ज्ञान काम का है, लिख लेना हैशटैग एके सर का ज्ञान। एके सर कौन है? अरे मैं ही हूँ। हाँ, तो सवाल सॉल्विंग में ये बातें ध्यान आती है कि time period of a pendulum, time period of pendulum of a clock 2 seconds बेटा। अब आपने इस पेंडुलम को रिप्लेस किया with a spring mass system, यानी कि अगर आप इस पेंडुलम को रिप्लेस कर रहे हो with the spring mass system, तो यहाँ पे कहानी कुछ ऐसी बनेगी बेटा। सर दोनों का ऑसिलेशन तो अलग-अलग होगा ना? हाँ, इसका ऑसिलेशन कुछ इस तरीके से होगा, एंगुलर एसएचएम करता हुआ, और इसका ऑसिलेशन ऊपर नीचे की तरफ ऐसे लीनियर एसएचएम करता हुआ होगा। पर क्योंकि जब आपने इस पेंडुलम को इससे रिप्लेस किया है तो भाई साहब आपने ये सोच के तो रिप्लेस किया होगा ना कि टाइम पीरियड फिक्स रहेगा। हाँ सर, हम भले से इस पेंडुलम को स्प्रिंग मास सिस्टम से रिप्लेस कर दें, लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखना कि आप रिप्लेसमेंट तभी करते हो जब वैसा कुछ मिले आपको। रिप्लेसमेंट तभी होता है ना बेटा जब वैसी चीज हमें मिल सके। अब ऐसी चीज मिलेगी नहीं तो रिप्लेस करके क्या करेंगे, है ना। तो भाई साहब हमने बोला कि साहब इस पेंडुलम को रिप्लेस मैं तभी करूँगा जब मुझे ऐसा पेंडुलम मिलेगा जिसका टाइम पीरियड वही हो जो इसका हो। यानी कि मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम मुझे मिलेगा, ये जो स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम मुझे मिलेगा, इसका टाइम पीरियड भी उतना ही होना चाहिए जो इस पेंडुलम का होना चाहिए। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे hashtag time period of spring block system should be equal to time period of pendulum of a clock.
तो स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम का जो टाइम पीरियड है वो किसी भी क्लॉक के पेंडुलम के टाइम पीरियड के बराबर होना चाहिए, तभी आप उसको रिप्लेस कर सकते हो। ऐसे नहीं कि सर इसका पेंडुलम का टाइम पीरियड कुछ और चल रहा था, अच्छा नहीं लग रहा, बदल देते, कुछ और रख देते लाके। भाई पेंडुलम जब आप <laughs> चेंज कर रहे हो तो टाइम पीरियड का तो ध्यान रखना, ऑसिलेशन उतने अच्छे होने चाहिए। तो कितना मास लगाऊँ उसके लिए मैं, भाई उसके लिए मैं कितना मास इस पे अटैच करूँ ये आपको बताना पड़ेगा। आपको बताना पड़ेगा कि कितना मास हमें अटैच करना पड़ेगा इस काम के लिए, इसके लिए कितना मास मुझे अटैच करना पड़ेगा इसके लिए। तो सर पहली बात तो ये जो पेंडुलम है इसका टाइम पीरियड होता है 2 सेकेंड्स। स्प्रिंग मास सिस्टम का जो पेंडुलम बनता है, है ना, मैं इसको यहां पे लिखता हूं, time period of spring mass pendulum. बेटा ये जो पेंडुलम बनता है स्प्रिंग मास वाला, उसका जो टाइम पीरियड होता है it is given by 2 pi under root of m by k. और ये किसके बराबर होना चाहिए? It should be equal to the time period of the pendulum of a clock. ये किसके बराबर होना चाहिए था? ये बराबर होना चाहिए था time period of the pendulum of the clock. ये किसके बराबर होना चाहिए? Time period of the pendulum of the clock. तो साहब यहां से 2 pi under root of m by k should be equal to 2। बेटा 2 से तो 2 मर जाएगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर रही, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड करने से दोनों तरफ स्क्वायरिंग किया तो पता चला यहां पे पाई का square m by k should be equals to 1 हो जाएगा। तो m का वैल्यू हो जाएगा बेटा k अपॉन पाई का स्क्वायर। M का वैल्यू हो जाएगा k अपॉन पाई का स्क्वायर। बेटा k कितना गिवन है क्वेश्चन में? 0.1। तो लिखो यहां पे k की जगह पे 0.1 डिवाइडेड बाय पाई का स्क्वायर। कहानी चल रही है किलोग्राम में, कहानी चल रही है किलोग्राम में। बेटा पाई स्क्वायर को क्या मैं 10 लिख सकता हूं? हां कर सकते हैं, क्योंकि पाई स्क्वायर की जो वैल्यू आती है वो आती है 9.85 समथिंग समथिंग। तो पाई स्क्वायर को अप्रोक्सीमेटली 10 लिखने में कोई गलती बात नहीं है, बिल्कुल गंदी बात नहीं है। तो mass can be written as 0.1 divided by 10 KG, यानी कि मैं कहूं एक बटा सौ केजी, वन बाय हंड्रेड केजी है ना, यानी 0.01 केजी। चाहो तो ग्राम्स में भी कन्वर्ट कर सकते हो, तो 0.01 केजी को 10 ग्राम भी कहते हैं बेटा। तो इट्स ऑल ऑन यू कि आपको आंसर किसमें रखना है, किलोग्राम में या फिर ग्राम में, उसके हिसाब से आपको आपका आंसर मिल जाएगा।
ठीक है, उसी के हिसाब से you will get your answer. तो मास या तो 0.01 केजी या फिर 10 ग्राम हो सकता है। सो ये है कहानी हमारे क्वेश्चन नंबर 9 की। तो इसको जल्दी से छाप लीजिए ताकि हम आगे बढ़ सके और देखें अपने अगले सवाल को। नोट करो, नोट करो, नोट करो जल्दी से। ये एक सर का ज्ञान काम का है, नोट कर लेना, ठीक है। यहां पे आइए बेटा, यहां पे आके हमारा सवाल समाप्त होता है। 10 gram is the right answer for this question. छाप लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। किया नोट सभी ने? बेहतरीन। चलिए भाई, तो इसको मैं मिटा देता हूं और आगे बढ़ते हैं और करते हैं हमारे आज के इस छोटे से सेशन का समापन। माना एक क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो गया था, बट उसमें मैंने अलग मेथड भी तो बता दिया आपको सॉल्व करने के। पहला वाला क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी हो गया, बट उसमें मैंने आपको एक तरीका और बताया कि क्वेश्चंस को करने के और भी अप्रोचेस है। तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि भाई आशीष सर ने इसको ऐसे सॉल्व किया तो मैं भी ऐसे सॉल्व करूं, वो तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, मैं तो बस तुम्हें एक तरीका बताता हूं, ठीक है। बाकी बेटा यहां पे आज हमने सॉल्व किए 7 8 9 क्वेश्चंस और अब अगले सेशन में सॉल्व होंगे 10, 11 और 12, और ऐसे करते करते हम अपने सारे क्वेश्चंस को ऐसे छोटे-छोटे सेशंस में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बेटा आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।